Hello and welcome to GS vaarta। GS vaarta में आज का टॉपिक है स्ट्रक्चर ऑफ द earth. ठीक है, आइए जानते हैं स्ट्रक्चर ऑफ द earth को। देखिए डायग्राम से डायग्राम से समझिए कि अर्थ की जो crust है, अर्थ की जो वेरियस लेयर्स हैं उसमें देखिए क्या क्या है प्रेजेंट है। देखिए सबसे पहले देखिए crust है, उसके बाद mantle, ठीक है, इनर लेयर, उससे इनर लेयर है mantle, उसके बाद देखिए core. core में भी देखिए दो पार्ट में इसको डिवाइड किया गया, आउटर core है, इनर core है। तो देखिए ये सबसे बाहर आपको crust दिखेगी, उसके बाद देखिए इनर, ये आपको mantle दिखेगा, core दिखेगा, ये आउटर core हो गया, ये इनर core हो गया, ये आपको डायग्राम में दिख गया। उसके बाद आप इसको डिटेल में जान लेते हैं ज़रा थोड़ा बहुत। देखिए क्या है, अ, लिखा हुआ है, देखिए अर्थ की जो crust है, अर्थ, अर्थ जो है वो वेरियस लेयर से मिलके बना हुआ है, जिसमें आउटर लेयर जो है, आउटर लेयर अर्थ की crust की, उसको lithosphere कहा गया। क्या कहा है, जो crust है उसकी जो आउटर लेयर है उसको हम lithosphere क्या है कहा है। अब lithosphere में देखिएगा कि lithosphere को दो डिस्टिंक्ट पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। अपर पार्ट, अ, जो है उस वो ग्रेनाइटिक रॉक से बना हुआ है, ग्रेनाइटिक रॉक से बना हुआ है अपर जो पार्ट है lithosphere का। उसके बाद देखिएगा इसमें जो मेन मिनरल्स कॉन्स्टिट्यूएंट हैं वो है silica and aluminium. Silica and aluminium जो अपर पार्ट है उसमें क्या है, सिलिका एंड एल्यूमिनियम, इसको ध्यान रखिएगा, सिलिका एंड एल्यूमिनियम। इसीलिए इसका जो नेम है sial पड़ा हुआ है। जो lithosphere अपर लेयर है, lithosphere की अपर लेयर है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया। अपर लेयर का जो नेम है उसे हमने क्या कहा, sial बताया। ठीक है, sial क्यों कहा गया, देखिए sial सिलिकॉन का जो, अम, अपना, अम, इसका सिंबल है वो क्या है, एस आई है, एल्यूमिनियम का ए एल है, तो दोनों मिला के क्या बन जाएंगे, sial बन जाएंगे। ठीक है, अपर लेयर के बारे में कहा गया। इसकी डेंसिटी जो है वो 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, एवरेज डेंसिटी 2.7 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब sial वाली की। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, ये देखिए, ये है अपना देखिए sial 2.7। उसके बाद देखिए नीचे इससे ये, ये lithosphere है, ये पूरा lithosphere है, और ये पूरा और ये पूरा lithosphere मिलके बनाते हैं। ठीक है, और यहाँ देखिए आपको क्या मिलेगा, देखिए sima लिखा हुआ है, इसकी डेंसिटी कितनी है, 3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब एवरेज डेंसिटी। sima क्यों कहा गया, आइए जानते हैं इसको नेक्स्ट स्लाइड में। देखिए लोअर पार्ट जो है is a continuous zone of denser basaltic rocks. ठीक है, जो लोअर पार्ट है इसका lithosphere का वो क्या है, डेंसर है थोड़ा सा, और क्या basaltic रॉक्स से बना हुआ है। ठीक ठीक, forming the ocean floors, ocean का फ्लोर बना रहा है ये वाला, ये जो लोअर पार्ट है वो और डेंसर है, ओशन का ओशन फ्लोर जो है इसी से बने होते हैं। ठीक है, जो हमारा ओशन है, ओशन के फ्लोर जो है डेंसर basaltic रॉक से बना हुआ है। इसमें देखिए क्या क्या मिलेगा हमको, सिलिका मिलेगा, आयरन मिलेगा, मैग्नीशियम मिलेगा। ठीक है, इसीलिए इसको क्या कहा गया है, sima कहा गया है, ये sima कहा गया है। सिलिकॉन भी है इसमें, आयरन भी है, मैग्नीशियम भी है। ठीक है, ये तीन आपको बता दिए। इसका average density is 3.0 gram पर सेंटीमीटर क्यूब, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, देन वी हैव, उसके बाद हमारे पास क्या है, crust, um, uh, crust की जो, uh, lithosphere के नीचे हमें क्या मिलेगा, मेल्ट, मेंट, mantle मिलेगा। ठीक है, lithosphere के नीचे, ठीक है, जो कि crust ही है, crust के अंदर lithosphere है, तो नीचे क्या मिलेगा आपको, mantle मिलेगा।
अब देखिएगा इंटीरियर लेयर ऑफ mantle के बाद हमको क्या मिलेगा, core मिलने वाला है। core में देखिएगा अब क्या क्या मिलता है हमें, core, core में कौन कौन से एलिमेंट हमें मिलते हैं। मेनली उसमें हमें आयरन मिलेगा, निकल मिलेगा, ठीक है, that's why it is called nife, ठीक है। निकल से एन आई जो है वो निकल का, अ, सिंबल है, एंड then, अ, जो अपना आयरन है उसका सिंबल एफ ई है, तो क्या nife बोल दिया गया है इसको, ठीक है। इसका temperature is very high, 3500 degree Fahrenheit, ठीक है, वेरी हाई, ठीक है, ह्यूज टेम्परेचर। देन उसके बाद है part of the earth crust are immersed by ocean seas, this form the hydrosphere, ठीक है। अर्थ crust का वो पार्ट जो वाटर में इमर्स्ड है, ठीक है, अर्थ की crust का वो पार्ट जो क्या है पानी में डूबा हुआ है, ठीक है, पानी में डूबा हुआ, उसको हमने क्या बोला, hdrosphere बोल दिया, ठीक है, उसको हमने hdrosphere बोला है। Earth is developed by mass of gases which is which makes up the atmosphere, ठीक है। atmosphere क्या किसको कहते हैं, देखिए जो अपना अर्थ है वो क्या है, मासेस ऑफ गैस से बना हुआ है, ठीक, बहुत सारी गैसेस हैं, उसको हमने क्या बोल दिया, atmosphere बोल दिया, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास देखिए क्या है, देखिए ये देखिए लेयर्स हैं, इनके बारे में देखिए कि इनकी थिकनेस क्या क्या है। देखिए सबसे पहले देखिए अपने को देखिए इनर जो core है उसके जो थिकनेस देखिए ये 1270 किलोमीटर, ठीक है, इनर core की, ठीक। उसके बाद देखिए क्या मिलता है हमको, आउटर core मिलता है, ठीक है, 2200 किलोमीटर, क्लियर है। Then we have our mantle, ठीक है, इसको भी देखिए लोअर mantle अपर mantle में डिवाइड कर दिया गया है। जो अपना लोअर mantle है, lower mantle 2000 kilometre, then upper mantle है 500 किलोमीटर, क्लियर है। उसके बाद देखिए आपको क्या मिलता है, उसके बाद देखिए आपको crust मिल जाता है। देखिए crust जो आपको ये डॉट डॉटेड ब्लैक डॉटेड से दिखा है ये वाला, तो ये आपको क्या है देखिए थर्टी टू फोर्टी किलोमीटर इसका विड्थ है, ठीक है, crust का। crust के बाद आपको क्या मिल जाता है, जो वेरियस गैसेस है अपनी, ठीक है, गैसेस हैं अपनी, वो क्या बना देती है अपनी, हमारी atmosphere बना देती है। ये जो अपना, अपना ये ब्लू कलर का जो दिख रहा है ये atmosphere है, ठीक है, आपको उसके ऊपर आपको atmosphere दिख जाती है। तो ये आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए कितना थिकनेस किसका है करके, आपको एग्जैक्टली याद ना भी हो तो आपको बेसिक ये पता होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर जो है अपना, अ, अ, स्ट्रक्चर जो है कंप्लीट हो जाते हैं अर्थ के, ठीक है। Uh, now we have, uh, for the GS VAARTA viewer, um, if you are liking our content, then please like, share and subscribe, and you can comment your feedback also. And in the upcoming days, we are coming up with various GS subjects also, uh, content on various other GS subjects like polity, environment, history, art and culture. So please like, share and subscribe and boost our confidence with your subscription. Thank you so much.